आखिर क्या हुआ जो अचानक से कल रात अयोध्या में आगिरा भगवान श्री कृष्ण का सुदर्शन चक्र। जी हाँ दोस्तों ये घटना कल रात अयोध्या में घटित हुई है जिसे देखने के बाद ऐसा लगता है कि मानव देवताओं की सीधी कृपा अयोध्या पर ही पड़ रही है। और देश भर में भी अयोध्या राम मंदिर बनने की खुशी पुरे देश पर छाई हुई है। दोस्तों वीडियो आगे बढ़ने से पहले अगर आप भी पक्के सनातनी हिंदू है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और अपने सभी सनातनी भाईयों को शेर जरूर करें। दोस्तों, जो घटनाएं अयोध्या में पिछले कुछ दिनों से घट रही है वह लोगों को सोचने पर विवश कर रही है कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है जिसमें सर्व प्रतम गिद्धों के जुंड की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुई और गिद्धों के जुंड को अयोध्या में देखा गया उसके बाद भालू के जुंड को अयोध्या में देखा गया ऐसे ही बहुत सी घटनाएं अयोध्या में घट रही है लेकिन अब जो घटना वहां घटी है उसे देखने के बाद ऐसा महसूस होने लगा है जैसे कि भगवान श्री राम साक्षात अय जब अयोध्या में आकर गिरा, तो पल भर के लिए तो ऐसा लगा, जानो पूरी धरती ही काम उठी है, चारों तरफ प्रकाश ही प्रकाश था, और एक बड़ा विस्फोट अयोध्या में हुआ, जिसे देखकर सभी लोग हैरान हो गए, सभी के मन में यह शंका थी कि आखिर य काम की कथा गाने लगे, दोस्तों सुदर्शन चक्र का हिंदू धर्म में बहुत ही महत्व है, परंतु जिस टाइम इसको वहां देखा गया, उसके बाद नासा के वैज्ञानिक तक वहां पहुँच गए, और वैज्ञानिक भी इस बात से हैरान है कि आखिर ऐसा संभव कैस कैसे हो सकता है, परंतु दोस्तों, ये प्रकृती कुछ अपने नियम और कायदे कानून भी लेकर चलती है, जिसे विज्ञान की ताकत भी रोक नहीं सकती, जिस समय यह सुदर्शन चक्र वहां गिरा, उसके बाद भारी मात्रा में पब्लिक वहां इकठी हुई, और सभी र राम वाकई में ही अयोध्या में आ चुके हैं, बस जो समय गुजर रहा है, वह 22 जनवरी के लिए गुजर रहा है, क्योंकि 22 जनवरी को भगवान श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा होगी और चारों तरफ बहुत ही अच्छा माहौल होगा, दोस्तों, सुदर्शन चक्र क ने अनेक असुरों का वध किया था, इस चक्र को विश्नु ने गढ़वाल के श्री नगर स्थित कमलेश्वर शिवालय से तपस्या करके प्राप्त किया था, सुदर्शन चक्र एक ऐसा अस्त्र है, जो अपने लक्षे तक पहुँच कर वापस आ जाता है, दोस्तों, सुद सुदर्शन चक्र भगवान विश्नु के पास एक अमोंग अस्त्र था, जो उनके कृष्ण अवतार के अंदर भी उनके साथ था, कहा जाता है कि सुदर्शन चक्र की मदद से कृष्ण ने अनेक असुरों का वध कर दिया था, यह असुरों का वध करने के लिए और देवता देवताओं की रक्षा करने के लिए भगवान विश्नु ने धारण किया था कहा जाता है कि प्राचीन समय के अंदर जब राक्षसों का अत्याचार देवताओं पर बहुत अधिक बढ़ गया तो सारे देवता भगवान विश्नु भगवान विश्नु के पास पहुंचे और राक्षसों से बचाने का आग्रह करने लगे तब भगवान विश्नु के पास भी ऐसा कोई भी अस्त्र नहीं था कि वे राक्षसों का वध कर सके इस वजह से भगवान विश्नु कैलाश परवत पर जाकर एक हजार नामों से शिव की स्तुति करने लगे उसके बाद वह हर पुष्प शिव को अर्पित करने लगे। उसके बाद भगवान शिव ने विश्नु की परीक्षा लेने के लिए विश्नु के लाए एक हजार पुष्प में से एक पुष्प को छुपा दिया। पुष्प कर्मा की बेटी का विवाह भगवान सूर्य से हुआ था सूर्य के अधिक ताप की वजह से वह अपना वैवाहिक जीवन नहीं जी पा रही थी। तब भगवान शिव ने सूर्य का ताप लेकर सुदर्शन चक्र को और पुष्पक विमान को भी बनाया था। भगवान विश्णू को सुदर्शन चक्र प्राप्त होने के संदर्व में एक अन्य कथा का भी उल्लेक मिलता है। वित्मनू नामक ब्राह्मन रहते थे। उनकी पत्नी का नाम धर्मशिला था। वे सदाचारी महिला थी। उनके पुत्र का नाम उपमन्यू था। वे लोग इतने गरीब थे कि उनके पास अपने पुत्र को पिलाने के लिए दूध तक नहीं था। वह अपने पुत्र को चावल का धोवन दूध के रूप में पिलाती थी। एक दिन वह अपने माता पिता के साथ किसी भोज पर गया, जहां पर उसने दूध से बनी हुई खीर खाई। तब उसे दूध के स्वाद के बारे में पता चल गया। उसके बाद अगले दिन बालक ने असली दूध की मांग की और चावल के धोवन को पीने से इनकार कर उसके बाद धर्मशिला ने बताया की तुम विरुपाक्ष की सेवा करो। उसकी माता ने आगे बताया की श्रीदामा प्राचीन समय के एक महान असुर राजा थे। उसका प्रताप इतना तेज था कि उसने अपनी ताकत से तीनों लोगों को अपने वश में कर लिया और वि शिव की आराधना करने लगे। खजार साल तक तपस्या करने के बाद भगवान शिव प्रसन्न हुए और विश्नु को सुदर्शन चक्र प्रदान किया, जिसकी मदद से भगवान विश्नु राक्षसों का संहार कर सके। दोस्तों, इस अस्त्र की खास बात यह थी कि यह प्रचंड वेक की तरह तेजी से घूम सकता था, और यह अपने दुश्मन को परमानुबम की तरह भस्म कर सकता था। यह चांदी की शिलाओं से निर्मित है, इसके चारों और त्रिशूल लगे हुए हैं, इसमें अत्यंत विसैलेविश होते हैं, इस अस्त्र को बनाने की विधी को गुप्त रखा गया है, ताकि कोई इस विधी से ऐसा अस्त्र नहीं बना सके, इस चक्र को फेक नहीं जाता है, बलकि इच्छा शक्ती से इसको दुश्मन के खिलाफ इस्तेमाल किया जाता है। एक बार यह उंगली से निकलने के बाद यह दुश्मन का नाश करके ही वापस आता है। सुदर्शन चक्र के अंदर 108 दांत होते हैं, यह 8 किलोमीटर की यात्रा करने में सक्षम होता है, यह दुश्मन का तब तक पीछा करता है, जब तक कि वह आत्म समर्पन नहीं कर देता। आत्म समर्पन करने के बाद भगवान विश्नु खुद उसे बच चाने आते हैं। दोस्तों सुदर्शन चक्र को अयोध्या में देख कर अब यह महसूस होता है कि सच में भगवान राम अयोध्या में आ चुके हैं, क्योंकि उनका अस्त्र उनका शास्त्र भी उनके पीछे-पीछे अयोध्या में आ चुका है। तो आने वाली 22 जन्वरी को आप भी अपने परिवार के साथ मिलकर इस राम दिवाली को मनाएं किसी के साथ धन्यवाद